हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरे YouTube channel English in Gurukul में आपका स्वागत है। तो कल का दिन कैसा रहा? कुछ लोगों के लिए तो बड़ा अच्छा रहा होगा। कल करवा चौथ भी था और कुछ लोग व्रत रहे होंगे, कुछ फ्यूचर के लिए व्रत रहे होंगे, प्रैक्टिस के लिए, कुछ लोग तो वास्तव में रहे होंगे। तो कल हम लोग देखें कि क्लास हमारा समाप्त हो गया। आज हम लोग, कल हम लोग पढ़े थे एडवर्ब क्लास, क्योंकि मैं हम लोग पिछले क्लास में उन सब के बारे में जान लिया था, नाउन क्लास के बारे में जान लिया था, एडजेक्टिव क्लास के बारे में जान लिया था और उसके बाद हम लोगों ने कल एडवर्ब क्लास के बारे में जान लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, एडवर्ब क्लास, नाउन क्लास और एडजेक्टिव क्लास जो हैं उनके Exercise करेंगे। Exercise करने का मतलब है कि हम लोग देखेंगे कि वो कौन सा सेंटेंस में कौन सा क्लॉज यूज हुआ है। जैसा कि मैंने पहचानना बता दिया था पिछले क्लास में, तो आज हम लोग उस क्लॉज को कैसे पहचानेंगे ये देख लेते हैं और उसका Exercise क्या है ये लोग, ये चीज़ हम लोग अभी देखेंगे। तो हम देखते हैं ये एग्जाम्पल, आठ एग्जाम्पल्स हैं और इसमें से हम लोगों को छांटना है कि किसमें नाउन क्लॉज है, किसमें एडजेक्टिव क्लॉज है और किसमें एडवर्ब क्लॉज है। अगर देखें तो ये पूरा का पूरा सेंटेंस, मैंने एक ही सेंटेंस लिखा है, वो सेंटेंस क्या है, मैंने लिखा है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के बारे में मैंने लिखा हुआ है। ये सारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है क्योंकि ये जो होता है नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज, ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में ही होता है। ठीक है, तो हम लोग शुरू करते हैं कि पहला सेंटेंस हम लोग देखते हैं। पहला सेंटेंस क्या है कि I saw a dog which was lying on the road. अब इसमें सबसे पहले हमको क्या करना है, हमको डिपेंडेंट क्लॉज छांटना है। डिपेंडेंट क्लॉज छांटेंगे तो वहाँ पर हम, मैंने बताया था कि डिपेंडेंट क्लॉज हमेशा किसी न किसी कंजंक्शन से स्टार्ट होता है और वो कंजंक्शन होता है कोई ना कोई सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन या फिर कोई ना कोई रिलेटिव प्रोनाउन। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से ये हमारा हो गया क्या, डिपेंडेंट क्लॉज, ये पूरा है। ठीक, I saw a dog which was lying on the road, तो which was lying on the road ये हमारा क्या हो गया, डिपेंडेंट क्लॉज। अब ये डिपेंडेंट क्लॉज में नाउन क्लॉज है, एडजेक्टिव क्लॉज है या एडवर्ब क्लॉज है, कैसे पता चलेगा?
वो पता चलेगा पिछला वीडियो देख के। तो पहले अगर ये वीडियो आपने देख, आप देख रहे हैं और पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है तो पहले इसको पॉज करिए और पिछला वीडियो पहले जाकर देखिए, तब ये सारी चीज़ें हम लोग आसानी से पहचान सकते हैं। ठीक है, पिछला वीडियो में आप लोग noun clause, adjective clause, adverb clause, ये तीनों पहले देख लीजिए, तब अच्छे से ये समझ में आएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हमारा स्टार्ट हुआ है कंजंक्शन से। कंजंक्शन नहीं, ये रिलेटिव प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन से यूज होता है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनता है। तो यहाँ पर देखते हैं क्या ये नाउन क्लास को पहचानने के लिए क्या करते हैं, वो किसी वर्ब के पहले या वर्ब के बाद या फिर किसी प्रीपोजिशन के बाद आता है। तो ये बाद में ही आया है, तो यहाँ पर देख रहे हैं नाउन के बाद आ रहा है। तो कौन सा ऐसा क्लॉज है जिस जो कि नाउन के बाद आता है, कौन सा है? वो है एडजेक्टिव क्लॉज। एडजेक्टिव क्लॉज क्या करता है, वो किसी न किसी नाउन के बाद आता है, और वो नाउन के बाद तो आता ही है, लेकिन साथ ही साथ और एक काम करता है कि वो नाउन को, यानी जिसके पास आया रहेगा उसको मॉडिफाई करेगा। यानी ये किसके बारे में बता रहा है, which was lying on the road, जो कि रोड पर लेटा हुआ था। किसके बारे में? डॉग के बारे में। तो ये कौन सा हो गया, ये अगर हम इसकी बात करें तो ये हो जाएगा adjective, adjective clause, adjective clause हो जाएगा, क्योंकि ये नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। ठीक, अगले पे आते हैं। तो अगला हम सबसे पहले हम कंजंक्शन ढूंढेंगे और वहाँ उस, उससे हमारा मिल जाएगा। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा कंजंक्शन है, और ये क्या कर रहा है, क्या ये नाउन क्लास है? पहले तो हम यही डिसाइड करेंगे नाउन क्लास है कि नहीं है, फिर एडजेक्टिव क्लास पर आएंगे, फिर एडवर्ब क्लास पे आएंगे। तो हम क्या करेंगे, नाउन क्लास क्या करता है, किसी वर्ब के बाद या फिर किसी प्रीपोजिशन के बाद ही आता है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ये हमारा कंजंक्शन से स्टार्ट हुआ, ये इतना हमारा क्लास स्टार्ट हो गया। तो क्या ये किसी वर्ब के बाद आया है? नहीं, तो ये नाउन क्लास नहीं हुआ। और भी हम देख लेते हैं, प्रीपोजिशन के बाद आया है? नहीं, तो ये हमारा नहीं हुआ। तो ना तो ये प्रीपोजिशन के बाद आया है, ना तो ये वर्ब के बाद आया है, तो क्या ये नाउन क्लास है? नहीं है। ये देखो राम के बाद आया है, और ये राम एक नाउन है, तो नाउन के बाद आता है तो शायद एडजेक्टिव हो जाए। जरा देख लेते हैं, अगर ये राम के बारे में बता रहा है तो टिल ही अराइव्ड, जब वह पहुंचा, आ, उसके पहुंचने तक, उसके पहुंचने तक, तो यहां पर उसके पहुंचने तक, तो यहां पर इसके बारे में थोड़ी बता रहा है। अब ये बताने लगा इसके वर्ब के बारे में। जब वर्ब के बारे में बता रहा है तो क्या, क्या होगा, यहाँ पर ये होगा एडवर्ब, तो ये हो जाएगा एडवर्ब क्लास हो जाएगा। कैसे? क्योंकि वर्ब के बारे में बता रहा है, तो जो क्लास वर्ब के बारे में बताता है वो होता है एडवर्ब क्लास। इसमें तो बहुत बड़ी बात नहीं है। तो अगले पर आते हैं, अगला भी कंजंक्शन या रिलेटिव प्रोनाउन ढूंढते हैं, कहाँ है ये? यहाँ। अगर हम इसको देखें तो ये कहाँ से कहाँ तक है? यहीं तक है। हम आगे क्यों नहीं बढ़े? क्योंकि हमारा एक और फाइनाइट वर्ब यहाँ पर मिल जा रहा है। क्लॉज में हमेशा एक ही फाइनाइट वर्ब होना चाहिए, तो इसलिए हमारा यहाँ तक रहा। ठीक, तो अगर हम देखें तो यहाँ पर ये यही हमारा है क्लॉज। कौन सा क्लॉज है जरा देख लेते हैं। Who stole my watch, ये किसके बारे में बता रहा है? जिसने मेरी घड़ी चुराई। तो जिसने मेरी घड़ी चुराई वो इसी आदमी के बारे में बात कर रहा है। तो ये कौन सा क्लॉज हुआ? ये क्लॉज हुआ एडजेक्टिव क्लॉज। ये भी कौन सा क्लॉज हुआ? एडजेक्टिव क्लॉज, किसकी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। समझ आ रही बातें? ठीक है, तो अगले पे चलते हैं। तो that you are a thief is known to all. अब यहाँ पर देखेंगे यहीं से हमारा कंजंक्शन स्टार्ट हुआ है और यहाँ से लेकर यहाँ तक है। आगे जाएँगे तो एक और फाइनाइट वर्ब मिल जाएगा, इसलिए हम लोग यहीं पे रुकेंगे। नाउन क्लास का मैंने क्या बताया कि वो किसी वर्ब के पहले या फिर वर्ब के बाद आएगा। तो जरा देख लेते हैं, ये पहले आया है तो ये देखो ये क्या आया, एक वर्ब आया, तो वर्ब के पहले आ गया, तो ये कौन सा नाउन हुआ, मतलब कौन सा क्लास हुआ? तो हम इसकी बातें करें तो ये, ये क्या हो गया? नाउन क्लास, नाउन क्लास हुआ, नाउन क्लास हो गया क्योंकि वर्ब के पहले आया है। ठीक है, अगला देखते हैं। अगले में कंजंक्शन, अगले में भी कंजंक्शन यहीं से स्टार्ट हो गया। Although he is poor, although he is poor, यद्यपि वह गरीब है, ही इज ऑनेस्ट, वह ईमानदार है। यद्यपि वह गरीब है, वह ईमानदार है, फिर भी वह ईमानदार है। तो यहाँ पर ये, इसके अर्थ से हमको कुछ लेना देना नहीं है अभी फिलहाल में। तो यहाँ पर देखेंगे आल्दो एक कंजंक्शन है, यही हमारा डिपेंडेंट क्लाज हुआ। कौन सा क्लाज हुआ? डिपेंडेंट क्लाज में भी कौन सा? तो देखते हैं ये पहले आया है, तो देखते हैं क्या इसके बाद वर्ब आया है। अगर वर्ब आया होता तो ये भी नाउन क्लाज ही होता। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, अब ये एडजेक्टिव क्लाज नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ये एडजेक्टिव क्लाज हमेशा किसी न किसी नाउन के पहले ही आता है, सॉरी नाउन के बाद ही आता है। तो इसके पहले तो कुछ है ही नहीं है, इसके पहले कुछ नहीं है, तो ये एडजेक्टिव क्लाज नहीं हो सकता। तो ये नाउन क्लाज भी नहीं है, एडजेक्टिव क्लाज नहीं है, इसलिए एडवर्ब क्लाज है। ये मॉडिफाई कर रहा है किसको? ऑनेस्ट को। यहाँ पर हाँ इसको ऑनेस्ट को मॉडिफाई कर रहा है। तो यहाँ पर ये कौन सा क्लास हो गया? ये हो गया हमारा एडवर्ब क्लॉज। ठीक है, अगले पे अगर हम आए तो अगला हमारा कंजंक्शन कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? यहाँ से। जितने भी क्वेश्चन वर्ड होते हैं, मैंने बताया था कि कंजंक्शन होता है, कंजंक्शन का काम कर सकता है, तो यहाँ पर ये कंजंक्शन का काम कर रहा है। तो यहाँ पर है I want to know why the two students quarrelled, मैं जानना चाहता हूँ कि दोनों लड़कों ने क्यों झगड़ा किया। ना, झगड़ा काहे किया भाई, मन था झगड़ा कर लिया और क्या। ठीक, तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं why the two students quarrelled. तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये क्या किसी के बाद आया, पहले नाउन क्लास है कि नहीं यही डिसाइड करते हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं वर्ब के बाद, मेन वर्ब के बाद। अगर मेन वर्ब के बाद आता है तो हम क्या करते हैं, एक इसको डिसाइड करने के लिए हम क्या से क्वेश्चन करते हैं, क्या क्या से क्वेश्चन करते हैं। अगर इसका जवाब मिल जाता है तो हम समझ लेंगे कि ये नाउन क्लास है। I want to know, मैं जानना चाहता हूँ, why the two students quarrelled, कि दोनों लड़कों ने झगड़ा क्यों किया। तो सेम जो ये बचा हुआ है इससे हम क्या से क्वेश्चन करेंगे, क्या जानना चाहता हूँ, क्या जानना चाहता हूँ कि दोनों लड़कों ने झगड़ा क्यों किया, आंसर मिल रहा है। तो ये हमारा कौन सा क्लास हुआ, नाउन क्लॉज। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने बता दिया, छह एग्जाम्पल मैंने बता दिया है। अब ये दो आप लोगों के लिए होमवर्क में रहेगा। पिछला वीडियो कम लोगों ने देखा लेकिन अच्छा देखा, तो पिछले वीडियो का टारगेट जो था वो अचीव तो हो गया, देर से हुआ लेकिन हुआ। चलिए आज भी ये दोनों पहले, ये दोनों के बारे में अगर हम बात करें तो ये दोनों आप लोगों के लिए होमवर्क में रहेगा। इसको मैं मिटा देता हूँ, इसको मिटा देता हूँ, और ये दोनों आप लोगों के लिए होमवर्क में रहेगा कि इसमें से डिपेंडेंट क्लास पहचान के जो भी क्लास है उसको पहचानना है कि नाउन क्लास है, एडजेक्टिव क्लास है, एडवर्ब क्लास है। ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं पे है, ख़त्म हुआ। और आज के वीडियो में हम लोग लाइक टारगेट रखते हैं उतना ही, पचास, फिफ्टी, फिफ्टी लाइक टारगेट ही रखते हैं और उसको अचीव कराइए आप लोग। तो वीडियो आप लोगों को आज कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, और जल्दी से सपोर्ट करते रहिए मुझे, और मेरा जल्दी से चैनल ग्रो हो जाए यही आशा करता हूँ। तो मिलते हैं अब हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।